तो एक्लर्स सर्विसेज इसका स्टॉक प्राइस 2300 पे चल रहा है, अराउंड 2300 पर चल रहा है, लेकिन इन्होंने बायबैक अनाउंस किया है और बायबैक ये लोग है ना इस स्टॉक की प्राइस को 2300 से है ना 2580 तक लेके जाएंगे। मतलब आप समझ लो 2600, मतलब, अ, 2800 तक लेके जाएंगे, मतलब आप समझ लो 2900 तक आराम से ये लोग इसको खींच के लेके जाने वाले हैं। मतलब आपको पर शेयर खाली 500 रुपीज़ का प्रॉफिट होने वाला है। सो अगर आपको एकदम क्लियर कट प्रॉफिट चाहिए, मतलब विदाउट एनी एक्सपेक्टेशन अगर आपको प्रॉफिट चाहिए, क्योंकि देखिए स्टॉक की प्राइस तो डेफिनेटली इन्होंने बताया ही, ही है और उधर तक पहुंचेगा ही। अभी देखिए स्टॉक की प्राइस 2300 तक दिख रही है, हमें स्टॉक की प्राइस ये आराम से प-, अट्ठाईस सौ पन-, पच्चीस, पचास तक जाते हुए देखने मिल सकती है, क्योंकि देखिए इन्होंने बाय बैक ही इस प्रकार का अनाउंस किया है। इन्होंने 17 सितंबर को ये डिस्कस किया और सेकेंडली इसके अंदर इन्होंने बताया कि हम 30 सितंबर को बताएंगे और फिक्स करेंगे इसकी रिकॉर्ड डेट कि कौन-कौन इसके अंदर पार्टिसिपेट कर सकता है। दोस्तों अगर आपको स-, किसी स्विंग ट्रेड के स्टॉक की तलाश थी जो हमें शॉर्ट टर्म में कुछ इतना 20% का रिटर्न बना के दे दे, so this stock is for you. आपको इसके अंदर अच्छा खासा रिटर्न बनते हुए देखने मिल सकता है, डेफिनेटली देखने मिल सकता है। So you can go for it, इसके अंदर आप जा सकते हो। बट दोस्तों देखो सबसे पहले ही कहना चाहूँगा, मैंने सबसे पहले इंट्रो भी रोल किया था और अभी फिर से कहना चाहूँगा कि this is not any buying और सेलिंग रिकमेंडेशन। तो आप अपने रिस्क, रिस्क पर इसके अंदर आप ट्रेडिंग या फिर इन्वेस्टमेंट सारी चीज़ें कर सकते हो। अगर आपको फाइनेंशियल्स चाहिए तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ, बीएसई की साइट पर लेके चलते हैं and then we will see what are the financials of the company. उससे पहले ज़रूर कहना चाहूँगा कि ये ए एस एम लिस्ट 3 में है, इसीलिए थोड़ा सा वो थोड़ा सा स्लो चल रहा है और आने वाले टाइम में भी स्लो ही चलने की प्रोबेबिलिटी है। अगर हम एक साल के चार्ट पैटर्न की भी बात करें ना तो इतनी कोई लंबी गिरावट नहीं आई है, लेकिन एक थ्रेट है स्टॉक में कि वो है ना एक रेंज में बहुत ज़्यादा कंसोलिडेट करता ही है, इस रेंज में, इस रेंज में, इस रेंज में बहुत ज़्यादा कंसोलिडेट करता है, तो उसको एक बूस्ट अप की ज़रूरत रहती है और ये बायबैक भी एक बूस्ट अप हो सकता है। देखिए इनकी इन्वेस्टर मीटिंग इन्विटेशन के अंदर ही हमें बता दिया गया सारी चीज़ें। अगर आप देखो तो इसके जो जुलाई और मार्च, मार्च क्वार्टर के रिजल्ट है उसके अंदर हमें किस प्रकार से इसके अंदर अपसाइड देखने मिल रही है जो स्टॉक की अच्छी तेजी को दर्शाता है। चलिए थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं तो हमें इसके अंदर डिलीवरी क्वांटिटी 71% की ट्रेड होते हुए देखने मिल रही है और इसका जो पीयर कंपेरिजन है आप ये देख लीजिए, H G S, F S L और A double L S E C. तो इसका असली नाम क्या है हम वो बाद में देख लेंगे, लेकिन इसका ही कंपेरिजन हमें देखने मिल रहा है। तो दोस्तों ओवरऑल देखा जाए ना तो स्टॉक बढ़िया है, लेकिन हमें, अ, अगर आपको ट्रेड करना है सो इसके अंदर आप जा सकते हो, ब-, मतलब थोड़ा सा एनालिसिस करके। बट अगर आपको लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करनी है जो I will not suggest you to do, because बहुत सारे अच्छे अच्छे स्टॉक्स मार्केट में पड़े। सो अगर आपको इसके अंदर एनालिसिस करके इन्वेस्टमेंट करनी है so definitely go for it. This is not a buying and selling recommendation of any stock, खाली एक बायबैक की न्यूज़ थी जो मैंने अनाउंस कर दिया आपके साथ। तो चलिए दोस्तों मैं बस आपको इतना ही कहना चाहूँगा कि हमारा सेंसेक्स पचास हज़ार पे था और आज साठ हज़ार पे है। जब पचास हज़ार पे था तभी भी लोगों ने सोचा था कि अभी मार्केट गिरेगा, और अभी साठ हज़ार पे तभी भी लोग सोच रहे हैं मार्केट गिरेगा, लेकिन मार्केट गिरने का नाम ही नहीं ले रहा है। पचास हज़ार से साठ हज़ार तक दस हज़ार की जंप मार दिया उसने, दस हज़ार रुपये की। और वो दस हज़ार रुपये की जंप लगाने में किसका कितना कॉन्ट्रीब्यूशन था, मतलब वो टेन थाउजेंड पॉइंट्स जो है वो पॉइंट्स के अंदर कितना किसने कॉन्ट्रीब्यूट किया था, मतलब कौन से टॉप फाइव स्टॉक्स थे जिसकी वजह से स्टॉक है ना जो सेंसेक्स है वो पचास हज़ार से साठ हज़ार चले गया, वो मैंने अपने वीडियो में डिस्कस किया है, जिसकी लिंक आपको स्क्रीन पर आ रही होगी, उसको क्लिक करके देख लो। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो आपके लिए साबित होने वाला है।